इतना तो समझ में आता है। और एक बार फिर बताया Australia ने कि अगर आपने Australia को हराना है ना विश्व कप के अंदर, चाहे वो लीग मैच हो चाहे वो Final हो, स्पेशली नॉकआउट मैच के अंदर, तो दो चीज़ें होनी बिल्कुल चाहिए। आपका वो बेस्ट दिन होना चाहिए और होप करिए कि वो Australia का नॉट सो गुड डे हो। एक बार फिर Australia ने ये याद दिला दिया कि नॉकआउट मैचेस में चाहे वो जिस भी फॉर्म से निकल कर आए हो, जब वो आपके आमने सामने रहेंगे ना नॉकआउट मैच में, सेमीफाइनल में, Final में, उनकी बेस्ट गेम निकल कर आएगी। Head to head, player to player, man to man, जितनी भी मार्किंग्स करके देख लीजिए, ऑपोजिशन कितनी भी स्ट्रांग हो और कितना भी अच्छा फॉर्म हो, Australia नहीं छोड़ता है मैच। छठा विश्व कप टाइटल अपने नाम किया और एक बार फिर बता दिया वर्ल्ड को कि भले ही शुरुआत धीमी रही हो, पहले दोनों मैचेस हारी थी Australia टीम और विश्व कप के अंदर वो दो मैचेस हारने के बाद पैट कमिंस क्लियरली कह रहे थे कि अगला मैच अगर हम नहीं जीते तो कहीं ना कहीं पिछड़ जाएंगे और वो जो विश्व कप जीतने की उम्मीद है वो रह जाएगी। ये वो वर्ड्स थे अक्टूबर के अंदर, लेकिन 19 नवंबर को वो वर्ड्स कितने आसानी से बदल दिए। जब टॉस जीता पैट कमिंस ने और कहा कि हम बॉलिंग करना चाहते हैं, तो जो चेयर था ना स्टेडियम में वो इस तरीके से था कि राहत की सांस लिए, चलिए कम से कम india बैटिंग करके रन्स बोर्ड पे डाल देगा और हम विश्व कप जीत जाएंगे। वही स्क्रिप्ट थी हर भारतीय समर्थक की और सबने यही सोचा था कि रन्स बोर्ड पे डाल देंगे ना तो कम से कम आधा टूर्नामेंट हम तय कर लेंगे, जीत की तरफ एक कदम और रख लेंगे। और क्या और होता भी है क्योंकि मस्ट विन गेम के अंदर रन्स बोर्ड पे जब जाते हैं तो definitely half the pressure is off you. But Australia ने didn't take the easy way out, took the difficult way out कि हम चेस करेंगे। And in a world cup final chase, चाहे जैसी भी पिच हो, चेस करना that means आपके ड्रेसिंग रूम में वो कॉन्फिडेंस है और वो confidence Pat Cummins calm cool collected toss पे कहेगा कि कोई बात नहीं, हम चेस करना पसंद करेंगे। शुरुआत कैसी भी रही हो भारतीय टीम की, ठीक है, शुभमन गिल जल्दी आउट हो गए, Rohit Sharma ने उसी तरीके से खेल दिखाया जो खेलते हुए आए हैं, और अगर आउट हुए तो जरूर सवाल हाइंडसाइट पे जब हम पूछेंगे तो जरूर कहेंगे कि क्या वो शॉट खेलना जरूरी था, लेकिन क्या वो कैच कोई और टीम होती या कोई और टीम का प्लेयर होता तो पकड़ पाता जो ट्रेविस हेड ने पकड़ा Rohit Sharma का। सो, गलती ज़रूर मान सकते हैं कि वो हुई एक बल्लेबाज से, लेकिन उन्होंने बैक किया था। वो शॉट अगर सीधा लगता और जाता सामने की तरफ ना तो छह रन होते और हम सब अपलॉड करते कि Rohit Sharma ने एक शतक लगाया और कितने शानदार तरीके से, बहुत अच्छे फॉर्म में, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। क्रेडिट ट्रेविस हेड को ज़रूर देना चाहिए because it was an outstanding catch. पीछे भागते हुए कैच लेना आसान नहीं होता and it was fair distance away from him. खैर viratkohli और श्रेयस अय्यर से उम्मीदें थी, लेकिन श्रेयस अय्यर कॉट बिहाइंड आउट हो गए, तो फिर उम्मीदें रही केएल राहुल के साथ। एंड केएल राहुल और viratkohli की साझेदारी रही जरूर थी, 67 रन्स की पार्टनरशिप थी, लेकिन वो पार्टनरशिप में ये जरूर दिख रहा था कि पिच पे बैटिंग करना आसान नहीं है, थोड़ी स्लोइश जरूर थी। क्या उसको और तेज खेल सकते थे, क्या कैपिटलाइज कर सकते थे? जरूर कर सकते थे।
अगर श्रेयस अय्यर आउट नहीं होते या शुभमन गिल और Rohit Sharma की जो पार्टनरशिप थी ना, वो और ज़्यादा अच्छी चलती। हर चीज़ पहले क्या घटी है उसके हिसाब से चल पाती है, सारी टीमें Australia की तरह नहीं खेलती। एंड I thought कि ज़रूर 300 से कम रन, चाहे पिच स्लोइश हो या ठीक ठाक हो, 300 से कम ना एक ऑपोजिशन टीम के अंदर ये कॉन्फिडेंस रहता है कि आप कभी भी चेस कर सकते हैं। Australia गेंदबाज को बिल्कुल मैच के बाहर मत निकालिए, क्योंकि मिचेल स्टार्क भले ही शुरुआत में Rohit Sharma के विकेट लेने में कामयाब नहीं रहे, लेकिन उन्होंने शुभमन गिल को आउट किया। एंड, एंड जो, जो प्रेशर डाला ऑस्ट्रेलियाई बॉलर्स, बॉलर्स ने right through on the Indian batting, वो आउटस्टैंडिंग था, because एक जगह जॉश हेजलवुड थे, एक जगह मिचेल स्टार्क थे, Adam Zampa leading wicket taker है। खैर उनको एक ही विकेट मिली मैच के अंदर, लेकिन, अ, जॉश हेजलवुड ने भी अपना कार्य पूरा किया। 240 रन बोर्ड पे देख के कभी भी चेज में कॉन्फिडेंस, अ, हिलता नहीं है, क्योंकि आपके कितना भी खराब स्टार्ट हो, आपको पता है कि 241 तो आप बना ही लेंगे, और वो कॉन्फिडेंस से उतरी थी। लेकिन कितना डिफरेंट था ना जब ट्रेविस हेड के सामने 3 विकेटें गिर गई थी और फिर उनको साझेदारी बनानी थी, वो भी मानस लाबुशेन के साथ। और मा-, मानस, अ, पिछले मुकाबलों में थोड़े स्पिन के विरुद्ध टेंटेटिव दिखे थे, लेकिन Final में नहीं, एब्सोल्युटली नहीं, absolutely certain, front back cuts drives, जो भी गेंद मिली उनका कार्य सही था। सिर्फ सिंपल था कि जिस तरीके से पैट कमिंस ने अपना रोल अदा किया था ना सामने ग्लेन मैक्सवेल के साथ, वो must win important outing against Afghanistan, उस रोल के तरीके से मानस लाबुशेन ने अपना बिल्कुल परफेक्ट रोल अदा किया। आ, 50 उनके नाम पे भी थे, लेकिन what an outstanding knock from Travis Head. गेंदबाजी में हम जरूर कहेंगे कि हमने विकेटें नहीं ली इस बारी। मैं समझती हूँ कि मोहम्मद शमी की तरफ जाके अच्छा किया Rohit Sharma ने, क्योंकि शुरुआत में शमी की तरफ गए और एक तरफ बुमराह थे, विकेट्स मिली, लेकिन थोड़ा सा समय मुझे ऐसा लगा कि अगर मोहम्मद सिराज की तरफ थोड़ा जल्दी चले जाते तो you never know. और ये सारी बातें हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि रिजल्ट हमारे सामने है। उस समय जो भी बेस्ट Rohit Sharma को लगा उन्होंने किया। मुझे लगा एक एक्सटेंडेड स्पेल रहे, अ, मिल गया शमी को, 2 या 3 ओवर के बाद अगर मोहम्मद सिराज की तरफ चले जाते हैं फिर वापस शमी की तरफ आते तो you never know, because Shami has been so good, uh, one change या coming in from a different end, और वो 10 ओवर के अंदर रोटेट करते हैं जब Rohit Sharma. हाउएवर जो बैटिंग थी Australia ने, उन्होंने बिल्कुल ही मौका नहीं दिया है। Chanceless innings Travis Head, chanceless innings, uh, for Marnus Labuschagne. फिर भी कहीं ना कहीं ये मानना ज़रूरी है कि 240 रन बोर्ड पे काफ़ी नहीं थे Australia टीम के सामने। In a must win game, either you bat them out और you ensure that you have very little and few runs to chase in a must win contest. तारीफें जरूर करनी चाहिए Australia की, because Adam Zampa in in the competition right through has been the second best highest wicket taker. Of course, uh, Mohammed Shami है जिनके नाम 24 विकेटें हैं, लेकिन ज़ैम्पा ज़्यादा पीछे नहीं है, 23 विकेटें उनके नाम पर भी हैं। और लिस्ट में देखेंगे तो बहुत ज़्यादा ऑस्ट्रेलियंस दिखेंगे नहीं, लेकिन उनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस छोटे-छोटे फेजेस में बहुत रही हैं। मिचेल स्टार्क की रही हैं, जॉश हेजलवुड की रही हैं, of course Zampa leading the side. Player of the tournament Viratkohli, भाई तालियां इनके लिए।
आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन, बहुत सारे प्लेयर्स हैं इस लिस्ट में और बहुत क्लोज भी थे, कम से कम क्विंटन डिकॉक बहुत क्लोज थे इस लिस्ट में, मिचेल मार्श भी हैं और डेविड वार्नर भी Australia के, लेकिन outstanding yet again what a player Virat Kohli is, what a what a what a match competitive nature and a match winner for India he has been Virat Kohli. इसकी फिर से एक बार फिर दिखाया उन्होंने कि uh, अपने घर में खेलिए, बाहर खेलिए, जब रन्स बनाने हैं तो मैं ज़रूर दिखूंगा आपको उस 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 जगह पे। All in all of course Australia ने ये फिर से याद दिला दिया कि men's and women's 50 over world cup winners जो ट्रॉफी है वो वापस Australia के कैबिनेट में, बहुत करीब पर फिर भी बहुत दूर। It just takes that one day, यही मोटो है, यही लाइन है इस विश्व cup ICC men's cricket world cup 2023 की। It all it takes is one day and all it took was just that one day for Australia to beat India. Sadly, it was in the final of the men's cricket World Cup. पास आए पर फिर भी बहुत दूर है उस world cup ट्रॉफी के। हाथ में लेके कैरी जरूर किया था, बहुत अच्छा लगा था और उम्मीद थी कि इस साल इस बारी मेंस ट्रॉफी जो है वापस भारत के घर आएगी, कैबिनेट में आएगी और हम एक बार फिर उस ट्रॉफी के करीब पहुंच पाएंगे, लेकिन वो इंतज़ार करना पड़ेगा, चार सालों का इंतज़ार करना पड़ेगा। इस बीच में टी ट्वेंटी विश्व कप भी है, मेंस के भी हैं, वुमेन्स के भी हैं, लेकिन वो पचासवें World Cup की जो ट्रॉफी है, फिफ्टी ओवर्स World Cup की ट्रॉफी है, उसके लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। खैर Cricket चलती रहेगी, Cricket खत्म नहीं होती। अभी मेंस की ये सीरीज़ है india Australia की, वुमेन्स की सीरीज़ है with Australia and England, so बहुत सारी Cricket आ रही है and of course legends league cricket भी शुरू हो गई है। So do keep tuning in, like comment share करेंगे तो मज़ा आएगा and thanks very much for watching differentstrokes.